Hello everyone, welcome again in learn with Itiman. एक और sarkari job की बात करने वाले हैं हम इस वीडियो में, जो कि महिला एवं बाल विकास विभाग की तरफ से आई है। ये नया नोटिफिकेशन जो है जारी हुआ है 10 अगस्त से जो है स्टार्टिंग है और last date जो है वो 18 अगस्त रहने वाली है। सैलरी यहाँ पर 15,000 से स्टार्टिंग है। कोई आपका एग्जाम नहीं होगा, कोई यहाँ पर इंटरव्यू नहीं होगा। मेरिट के आधार पर शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, यानी आपके मार्क्स के आधार पर जो है यहाँ पर मेरिट बनेगी, आप लोगों को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा और उसके बाद आप लोगों का चयन होगा। आयु योग्यता क्या रहने वाली है, ये सारी चीज़ें हम ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर नोटिफिकेशन में चेक करने वाले हैं। एक एक चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगी, vacancy कहां से आई है, कितने पद हैं। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा ताकि आप लोगों के माइंड में कोई भी क्वेश्चन ना रह जाए। तो ये जो है इसकी ऑफिशियल मेन वेबसाइट है जसपुर की। यहाँ पर आप देख रहे हैं नोटिस, नोटिस में जो है वो आप लोग नीचे आप देखें भर्ती, तो भर्ती संबंधी जितने भी विज्ञापन हैं आप लोगों को यहाँ पर नजर आएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसियों के जो नोटिफिकेशन है वो जारी किए गए हैं, जिनकी last date जो है वो अभी नहीं निकली है। किसी की 31 अगस्त है, किसी की 28 अगस्त है, किसी की 18 अगस्त है। तो हमें जो है इसको देखना है। एकीकृत बाल विकास सेवा परियोजना जसपुर के अंतर्गत आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका, मिनी कार्यकर्ता के रिक्त पदों पर भर्ती हेतु विज्ञापन। 10 अगस्त प्रारंभ तिथि और अंतिम तिथि 18 अगस्त। यहाँ पर जो है 772 केवी, यानी यहाँ आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और इसके नीचे जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा। कैसे जो है वो भरना है सारी चीज़ें मैं आपको अभी बताने वाली हूँ। सबसे पहले हम जो है नोटिफिकेशन देख लेते हैं कि कितने जो है वो पद हैं, क्या जो है योग्यता यहाँ पर मांगी गई है। तो यहाँ पर जो है वो आप देख सकते हैं एड्रेस जो है ये दिया हुआ है, कार्यालय परियोजना अधिकारी एकीकृत बाल विकास सेवा परियोजना जसपुर, ये एड्रेस है। दिनांक 4/8/2023 से 18/8/2023 तक जो है आवेदन मांगे गए हैं। अभी हमने देखा था कि बाहर जो है नोटिफिकेशन लिखा हुआ था भर्ती में कि 10 अगस्त से स्टार्टिंग है, बट नोटिफिकेशन में 4 अगस्त से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके। आवेदन पत्र जो है स्वयं या प्रतिनिधि को भेजकर, यानी किसी को भी भेजकर या डाक द्वारा जो है वो आप लोग जमा करवा सकते हैं। तो ये एड्रेस जो है वो आप लोग नोट कर लें। यहाँ पर जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के जो रिक्त पद हैं 2 हैं, सहायिका के 7 हैं, मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के 3 हैं। शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर 12वीं आपकी होनी चाहिए यदि आप आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के पद के लिए यहाँ पर फॉर्म डालना चाहते हैं। 8वीं के लिए अगर 8वीं अगर पास हैं तो आंगनवाड़ी सहायिका के लिए, और 12वीं अगर पास हैं तो मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के लिए आप डाल सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास इससे अधिक जो है वो क्वालिफिकेशन है तो आप जरूर जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म में लगाएं, क्योंकि उनके आधार पर जो है वो आप लोगों का सिलेक्शन होता है। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के जो रिक्त पद हैं तो आप जो है यहाँ स्क्रीनशॉट ले लें। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के रिक्त पदों के लिए जो है ये किनकेल, केरे, इचकेला, जामटोली, ठीक है, इस तरीके से जो है यहाँ पर ग्राम पंचायत के नाम हैं। आंगनवाड़ी सहायिका के लिए जो रिक्त केंद्र हैं तो यहाँ पर स्क्रीनशॉट जो है वो फटाफट से आप ले लें। उसके बाद मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के जो है ये रिक्त केंद्र हैं।
यहाँ पर जो है योग्यता मांगी गई है कि यहाँ पर आवेदिका यानी केवल महिला कैंडिडेट यहाँ पर एप्लीकेशन कर पाएगी, 18 से 44 वर्ष के बीच होनी चाहिए। अगर किसी के पास पहले से ही जो है इन पदों पर एक्सपीरियंस है रहने का तो 3 वर्ष की जो है वो उनको छूट दी जाती है। सारी चीज़ें जो है वो अच्छे से पढ़िए ताकि कोई भी गलती ना रह जाए। आवेदिका उसी राजस्व ग्राम की स्थायी निवासी होनी चाहिए जिस ग्राम में आंगनवाड़ी केंद्र, मिनी आंगनवाड़ी केंद्र स्थित है, ठीक है, जो कि आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो इन्हीं की जो है स्थायी निवासी होनी चाहिए। अगर वो शहर से कर रही है तो आवेदिका उसी वार्ड की निवासी होनी चाहिए। उसके बाद मेन जो चीज़ें हैं यहाँ पर आवेदन पत्र के साथ ही संपूर्ण दस्तावेज जो है वो संलग्न करना अनिवार्य है। तो एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो मैं आप लोगों को भी दिखाऊंगी, उसके साथ ही जो है वो आप अपनी जितनी भी मार्कशीट हैं वो आप जो है लगाएंगे। अगर आप SC ST category के अंतर्गत आते हैं तो इस स्थिति में सक्षम अधिकारी द्वारा जारी प्रमाण पत्र ही स्वीकार किया जाएगा। परित्यक्ता या तलाकशुदा होने की स्थिति में 2 वर्ष की अवधि पूर्ण होने पर न्यायालय या संबंधित ग्राम पंचायत के सरपंच या सचिव द्वारा संयुक्त हस्ताक्षरित प्रमाण पत्र जो है स्वीकार किए जाएंगे। ये चीजें जो है वो बिल्कुल ध्यान में रखनी है अगर आप इसमें जो है वो आते हैं। निवास प्रमाण पत्र सरपंच व सचिव का संयुक्त हस्ताक्षर प्रमाण पत्र ही जो है यहाँ पर मान्य होगा। और शहरी क्षेत्र के हैं तो निवास प्रमाण पत्र पटवारी या पार्षद का संयुक्त हस्ताक्षरित प्रमाण पत्र ही मान्य होगा। तो ये जो नोटिफिकेशन जो है वो कहाँ से जारी हुआ है तो मैंने आपको बता दिया, छत्तीसगढ़ सरकार जसपुर के अंतर्गत ये vacancy आई है। तो यदि आप लोग जो है यहाँ पर योग्यता रखते हैं सारी चीज़ों की तो आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, इसी के नीचे दिया हुआ है, ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको आपको अच्छे से भर लेना है। एड्रेस यहाँ पर जो है वो लिख दिया है, आप किस के लिए आवेदन कर रहे हैं तो उसका जो है वो नाम लिखें, जिस केंद्र के लिए आवेदन करना है उसका नाम लिखना है, ग्राम का या शहर में रह रहे हैं तो वार्ड का नाम लिखें, ग्राम पंचायत या नगरीय निकाय का नाम लिखना है, आपका नाम, आपके पिता या पति का नाम, जन्म तिथि, आप किस जाति से हैं, विधवा, परित्यक्ता या तलाकशुदा हैं तो वो चीज़ें यहाँ लिखें, उसका प्रमाण पत्र भी लगाएं, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर स्थानीय निवासी संबंधी प्रमाण पत्र तो मतदाता सूची क्रमांक लिखना है और फिर जो है यहाँ पर नाम लिख देना है। अगर आप गरीबी रेखा संबंधी प्रमाण पत्र जो है वो आपके पास है तो सारी चीज़ें यहाँ पर डिटेल में रखें। आपका जो है परमानेंट एड्रेस जो है वो आप लोगों को यहाँ लिखना है, ये ग्राम पंचायत में है या फिर वार्ड के निवासी हैं। शैक्षणिक योग्यता आप 8वीं, 10वीं, 12वीं, अगर अन्य है तो अन्य को भी भरिएगा क्योंकि यहाँ पर जो है मेरिट के आधार पर सिलेक्शन होगा। नेक्स्ट जो है यहाँ पर अगर आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति से बिलोंग करते हैं तो उसका जो है वो नाम लिखना है आपको। और कार्यकर्ता सहायिका सह सहायिका होने संबंधी पद, जिस पद पर कार्य किया गया है, एक्सपीरियंस है तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर लिखना है, कब किया है आपने यहाँ पर।
अनुभव प्रमाण पत्र जो है वो आप लोगों को यहाँ लगाना है। उसके बाद अपने इस एप्लीकेशन फॉर्म को भर के और साथ में जो है अपनी जितनी भी मार्कशीट हैं, प्रमाण पत्र हैं, आपकी जो है आरक्षित वर्ग में अगर आप आते हैं तो उसके प्रमाण पत्र, सारी चीज़ें जो है वो आप लोग अटेस्टेड करके और पोस्ट करेंगे। यहाँ पर साइन कर देना है आपने, ठीक है, कि जो भी चीज़ें आपने यहाँ पर लिखी हैं, आपने अटेस्टेड की हैं, वो सारी जिम्मेदारी जो है वो आपकी है। यहाँ पर जो है साइन कर देना है और उसके बाद जो है वो आप लोगों को भेज देना है। ये एड्रेस है आप लोगों का, लिफाफे के ऊपर आप लोग ये एड्रेस लिखेंगे और किस पोस्ट के लिए आप लोग एप्लीकेशन कर रहे हैं उस पोस्ट का नाम जरूर लिखिएगा और ये पूरा जो है वो एड्रेस रहने वाला है, ठीक है। समय पर भेजिएगा 18 अगस्त से पहले। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.